नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं chauhan videos और आज की वीडियो में हम बात करेंगे तीन नई नोटिफिकेशन के बारे में। तो आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखें, अंत तक देखें। वीडियो की शुरुआत से पहले आप इस इंपॉर्टेंट अपडेट को भी जरूर देखें। Unacademy का बैंक मेगा कॉम्बैट जो कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के ऊपर बेस्ड होगा, वो होने वाला है 23 जनवरी 2022 को संडे को 10 बजे, जो कि जिसमें 45 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, 45 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और 60 मिनट का टाइम आपको दिया जाएगा। टॉप एजुकेटर्स के द्वारा ये जो है वो बनाया गया है, बैंक मेगा कॉम्बैट बनाया गया है। इंग्लिश और हिंदी दोनों में ये अवेलेबल होगा। आपको कोड का इस्तेमाल करना है PC2021, तो आप PC2021 code का इस्तेमाल कीजिए और आप बैंक कॉम्बैट को दे पाएंगे 23 जनवरी 2022 को संडे को 10 बजे। ये आप Unacademy की ऐप पर भी दे पाएंगे और Unacademy की जो वेबसाइट है दोनों के ऊपर आप इसको बैंक मेगा कॉम्बैट को दे पाएंगे 45 क्वेश्चन 60 मिनट्स के अंदर। इस कॉम्बैट में 1 करोड़ का जो पूल है स्कॉलरशिप का वो दिया जाता है। इसमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो है वो पूछे जाएंगे और हिंदी और इंग्लिश दोनों में कॉम्बैट अवेलेबल होगा, तो आप किसी भी भाषा में इसको दे सकते हैं। क्वेश्चन जो है आपके वो टॉप एजुकेटर्स के द्वारा बनाए गए हैं और इसमें आपको प्राइज भी दिया जाएगा। सैमसंग मोबाइल, JBL headphones और अमेजॉन वाउचर जैसे इसमें प्राइज जो है वो भी आपके दिए जाएंगे। तो 23 जनवरी 2022 को आपको ये देना है 10 बजे। 23 जनवरी 2022 को आपको ये देना है 10 बजे संडे को, और कोड का इस्तेमाल करना है PC2021, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो PC2021 code का इस्तेमाल कीजिए, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, और इसको बैंक मेगा कॉम्बैट को 23 जनवरी 2022 को आप जरूर दीजिए। तो वीडियो की सीधा शुरुआत करते हैं और सबसे पहला हमारा जो है वो IGNOU की तरफ से नोटिस जारी किया गया है PhD entrance exam जो देने वाले हैं स्टूडेंट्स उनके लिए, उनके लिए एग्जामिनेशन डेट जो है वो रिलीज कर दी गई है। In continuation to the public notice dated 7 January 2022, यानी कि 7 जनवरी 2022 को जो पब्लिक नोटिस रिलीज किया गया था IGNOU PhD entrance examination 2021 के लिए for admission to various PhD courses, PhD course के एडमिशन्स के लिए academic session 2021-2022। It is thereby informed that the National Testing Agency NTA will now be conducting IGNOU PhD 2021 entrance examination. IGNOU PhD 2021 का ENTRANCE EXAMINATION जो होने वाला है वो होने वाला है 24 फरवरी 2022 को, यानी कि 24 फरवरी 2022 को आपका PhD का ENTRANCE EXAMINATION होने वाला है। तो जितने भी स्टूडेंट हैं जिन्होंने IGNOU का PhD का ENTRANCE EXAMINATION का फॉर्म भरा था उनका 24 फरवरी 2022 को एग्जाम होने वाला है। इस पीडीएफ को आप मेरे टेलीग्राम चैनल पर भी और साथ में ही IGNOU की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहां पर से भी आप न्यूज़ एंड अनाउंसमेंट सेक्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। तो अब नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करते हैं। IGNOU की तरफ से नए असाइनमेंट अपलोड कर दिए गए हैं IGNOU की वेबसाइट पे। तो ऐसे जितने भी स्टूडेंट हैं जिन्होंने जुलाई 2021 सेशन में या तो एडमिशन लिया था या फिर री रजिस्ट्रेशन करवाया था, जिनको अब जून 2022 का एग्ज़ाम देना है, तो उनके लिए अब असाइनमेंट बनाने की प्रक्रिया जो है वो चालू होगी। और अब असाइनमेंट IGNOU की वेबसाइट पर अपलोड कर दिए गए हैं। तो जून 2022 के असाइनमेंट IGNOU की वेबसाइट पर नए असाइनमेंट अपलोड कर दिए गए हैं। तो अगर आपने असाइनमेंट बनाने हैं, आप असाइनमेंट बनाना चाहते हैं, आपको असाइनमेंट सबमिट करने हैं, तो आप यहाँ पर से असाइनमेंट्स को डाउनलोड कीजिए। जो भी आपका असाइनमेंट है, आपका एमए का असाइनमेंट है या मास्टर्स का असाइनमेंट है, बैचलर्स डिग्री का असाइनमेंट है, आपको सही तरीके से देखना होगा कि आपका सेक्शन कौन सा है और वहाँ पर से क्लिक करके आप असाइनमेंट्स को इंग्लिश में या हिंदी में जैसा भी आपका होगा उसमें आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। और उसके बाद फिर बना दीजिए। एक बार पहले आप असाइनमेंट अपने प्रिपेयर कर लीजिए और उसके बाद फिर जैसा भी जो भी आपका रीजनल सेंटर ऑनलाइन कहता है, ऑफलाइन कहता है, गूगल फॉर्म के जरिए कहता है, ईमेल आईडी के जरिए कहता है, जो भी आपका प्रक्रिया आपका रीजनल सेंटर असाइनमेंट सबमिट करने के लिए कहता है, उस हिसाब से आप इसको सबमिट कर देंगे। इसका लिंक IGNOU assignment के इस वेबसाइट का लिंक आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर भी मिल जाएगा और साथ में IGNOU की मेन वेबसाइट जो है उस पर जैसे ही आप जाएंगे तो उसमें डाउनलोड जो सेक्शन होता है, डाउनलोड सेक्शन पर क्लिक करेंगे आप तो वहाँ पर असाइनमेंट लिखा हुआ आ जाएगा और वहाँ पर से आप इनको डाउनलोड कर पाएंगे। तो अब नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करते हैं। नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करते हैं और यूजीसी की तरफ से नया नोटिस यहाँ पर जारी किया गया नारी शक्ति पुरस्कार। जैसा कि आप जानते हैं कि 8 मार्च को इंटरनेशनल वुमेन्स डे होता है और उस पर नारी शक्ति पुरस्कार अवार्ड्स बांटे जा रहे हैं। अगर किसी ने किसी भी फील्ड में महिलाओं के वेलफेयर के लिए, वुमेन्स के वेलफेयर के लिए कुछ किया है तो उनको ये अवार्ड दिए जा रहे हैं। इसमें अप्लाई करने की जो लास्ट डेट है वो 31 जनवरी 2022 है। ऑनलाइन मोड में ही यहाँ पर जो है इसमें अप्लाई किया जाएगा। 31 जनवरी 2022 लास्ट डेट है अप्लाई करने की। चाहे वो एनजीओ के जरिए कोई ऐसा काम किया हो जिससे वुमेन के वेलफेयर में कुछ मदद हुई हो, या फिर इंडिविजुअली भी अगर किसी ने काम किया है तो वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं और इस अवार्ड के लिए फॉर्म भर सकते हैं। ऑनलाइन फॉर्म भरना है तो अगर आपने या आपके किसी जानने वाले ने, आप किसी एनजीओ से जुड़े हुए हैं, इस तरीके का कोई है जो कि इस फील्ड में है, जो कि महिलाओं के लिए कुछ कर रहा है, तो वो यहाँ पर नॉमिनेशन भर सकता है 31 जनवरी 2022 तक। पूरा पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर भी मिल जाएगा और आप यूजीसी की वेबसाइट खोलेंगे तो उसके नोटिस सेक्शन में भी आपको ये मिल जाएगा। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर ज़रूर कीजिए।